14 फरवरी को हुए आतंकी हमले में हमने अपने 40 सपूतों को खो दिया था, जिसके बाद पूरे देश में गुस्से का माहौल था। हर तरफ से एक ही आवाजें सुनने को मिल रही थी कि इस कायराना हमले का बदला जरूर लेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी देश के सैनिकों को खुली छूट दे डाली थी कि इस हमले की वो अपने तरीके से कार्रवाई करें। मोदी का कहना ही काफी था कि देश ने एक मिनट नहीं लगाए और आतंकियों को उनका मुंह तोड़ जवाब दे दिया। जी हां, बता दें कि इंडियन एयरफोर्स के 12 मिराज फाइटर जेट ने POK समेत पाकिस्तान के 50 किलोमीटर अंदर जाकर जैश के आतंकियों के ठिकाने को तबाह कर दिया। अब Bharat के इस air strike के बाद जहां बॉलीवुड समेत पूरा देश जश्न मना रहा था, वहीं दूसरी तरफ पूरा पाकिस्तान बौखला उठा है। और हाल ही में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री Imran khan ने एक बैठक बुलाई और एक बड़ा फैसला लिया। खबरों की माने तो पाकिस्तान ने भारतीय फिल्मों को रिलीज करने से रोक दिया है, जिसमें Kartik Aryan की Luka Chupi, अक्षय की Kesari और सलमान की Bharat जैसी फिल्में शामिल हैं। अब जाहिर है कि इन फिल्मों के रिलीज पर रोक लगाने से वहां के एग्जीबिटर्स को भारी नुकसान होगा और इस बात की जानकारी खुद वहां की गवर्नमेंट ने ही दी है। उनका कहना है कि Film Luka Chupi से उन्हें 15 से 18 करोड़ और Film Bharat से उन्हें 20 से 22 करोड़ का फायदा होने वाला था। और ये तो आप जानते ही होंगे कि पाकिस्तान की एंटरटेनमेंट Industry एक तरह से इंडियन फिल्मों के रहमो करम पर ही चलती है। अब ऐसे में फिल्मों पर Ban लगाने से Bharat पर तो कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन पाकिस्तान को इसका काफी नुकसान होगा। इतना ही नहीं, इसके अलावा Bharat में बने ऐड पर भी एक्शन लेने के आदेश दिए गए हैं। अब Bharat ने पाकिस्तान के घर में घुसकर Pulwama का बदला लिया है तो पूरे पाकिस्तान में हलचल सी मच गई है। लगता है इसी डर से पाकिस्तान में भारतीय फिल्मों पर रोक लगा दी गई है।
प्रदेश अध्यक्ष श्रीमान मदनलाल सैनी जी, पूर्व मुख्यमंत्री श्रीमती वसुंधरा राजे जी, केंद्र में मंत्री परिषद के मेरे साथी श्रीमान अर्जुन राम मेघवाल जी, नेता प्रतिपक्ष श्रीमान गुलाबचंद कटारिया जी, संसद में मेरे साथीगण, विधायकगण, राजस्थान भाजपा के सभी सम्मान्य नेता कार्यकर्तागण, सुरमा और चुरमारो सारे देश में सरनाम चुरू। श्री सालासर बालाजी री धरती चुरू ने प्रणाम।
बाबा थारी देश विदेश में खूब घणी मान्यता है। दूर दूर से लाखा लोग थारा दर्शन करन आवे। ददरेवा में विराजे जाहर वीर गोगा जी ने नमन। ई धरती सु वीर गणोडिया निपजे और ऊंचा ऊंचा टीबड़ा सोने का पहाड़ा नबी मात देवे है। शक्ति री भूमि शौर्य रो आगार सर्व धर्म समभाव रो चुरू विश्व कल्याण सेवा और मानवता रो संदेश देवता चुरू। अठैरी जनता ने वीर सपूता ने ममतामयी माता बहना ने नमन और घणो घणो अभिनंदन। आज आपका मिजाज कुछ और लग रहा है। सबसे पहले मेरे साथ दोनों मुट्ठी बंद करके पूरी ताकत से बोलिए Bharat माता की। आवाज बोलो Bharat माता की, Bharat माता की। आपकी ये भावनाएं, आपका ये उत्साह, आपका ये जोश मैं भली भांति समझ रहा हूं। आज एक ऐसी पल है, आओ हम सब Bharat के पराक्रमी वीरों को नमन करें, सर झुका करके नमन करें। आज चूरू की धरती से मैं देशवासियों को विश्वास दिलाता हूं कि देश सुरक्षित हाथों में है।
भाई और बहनों, साल 2014 में विजय शंखनाद युवा संगम के दौरान मैंने मेरे दिल की बात आप सबके सामने रखी थी। मैं 2014 की बात कर रहा हूं और मेरी आत्मा कहती है आज का दिवस उसे फिर से दोहराने का दिवस है। और चुरू की धरती से मैं देशवासियों को फिर से एक बार 2014 के मेरे इन शब्दों को, मां भारती के वीरों को नमन करते हुए आज मैं फिर से दोहरा रहा हूं। सौगंध मुझे इस मिट्टी की, सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूंगा, मैं देश नहीं रुकने दूंगा, मैं देश नहीं झुकने दूंगा। सौगंध मुझे है मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूंगा, मैं देश नहीं रुकने दूंगा, मैं देश नहीं झुकने दूंगा। मेरा वचन है, मेरा वचन है Bharat मां को, मेरा वचन है Bharat मां को, तेरा शीश झुकने नहीं दूंगा। सौगंध मुझे इस मिट्टी की, सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूंगा। जाग रहा है देश मेरा, जाग रहा है देश मेरा, हर भारतवासी जीतेगा।
जाग रहा है देश मेरा, हर भारतवासी जीतेगा। सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूंगा। हमें देशवासियों, हमें फिर से दोहराना है और खुद को याद दिलाना है। हमें फिर से दोहराना है और खुद को याद दिलाना है, न भटकेंगे न अटकेंगे, कुछ भी हो हम देश नहीं मिटने देंगे। सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूंगा, मैं देश नहीं रुकने दूंगा, मैं देश नहीं झुकने दूंगा। साथियों, देश से बढ़कर कुछ नहीं होता। देश की सेवा करने वालों को, देश के निर्माण में लगे हर व्यक्ति को आज के इस महत्वपूर्ण दिवस पर फिर एक बार ये प्रधान सेवक नमन करता है। कल आपने भी देखा होगा कि आजादी के 70 वर्ष बाद राष्ट्र रक्षा के लिए प्राण न्योछावर करने वाले हमारे अमर शहीदों की याद में देश को राष्ट्रीय समर राष्ट्रीय समर स्मारक समर्पित किया गया। National war memorial Rajasthan के लिए और खास तौर पर चुरू, झुंझुनू और सीकर के इस पूरे इलाके के लिए तो ये इसलिए भी अति अहम है क्योंकि आप सभी ने अनेक सपूत देश को समर्पित किए हैं।